Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं JavaScript के HTML DOM के बारे में। तो गाइज ये जो HTML DOM है ये क्या करता है, HTML DOM आपके जो डॉक्यूमेंट है उसको एक ऑब्जेक्ट मॉडल में कन्वर्ट कर देता है। जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट लोड होता है एक ऑब्जेक्ट उसका क्रिएट हो जाता है और DOM की मदद से और इवेंट की मदद से, मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया है कि JavaScript एक इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और इवेंट और DOM को दोनों को मिलाकर आप JavaScript की मदद से बहुत सारी चीज़ें आपके वेबसाइट में लगा सकते हो, काफ़ी सारे फीचर्स ऐसे लगा सकते हो आप अपनी वेबसाइट में। JavaScript के थ्रू जो गेम्स बनते हैं उससे उसमें भी आप DOM का यूज़ कर सकते हो, उसमें भी आप ये सारे काम करवा सकते हो। तो गाइस DOM क्या है, document object model है और ये मॉडल कब क्रिएट होता है, जैसे ही आपका पेज लोड होता है। तो गाइस ये जो document object model है उसको हम लोग एक ट्री के थ्रू समझ सकते हैं। तो मैं आपको ट्री दिखाता हूँ और ये वाली ट्री है, इस ट्री के थ्रू हम लोग इसको समझेंगे। तो HTML DOM आप देख सकते हो और इसके अंदर हम लोग दो चीजें समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि ये जो है वो आपके डॉक्यूमेंट का मॉडल का डॉक्यूमेंट का मॉडल कैसे बनाता है और फिर इसके थ्रू आप कौन कौन से टास्क कर सकते हो। तो मेजर चार ही टास्क आप कर सकते हो, बट मैंने आपको पहले क्या बोला, आप बहुत सारे काम कर सकते हो। तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट हो गया, चार टास्क कर सकते हैं और बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो ये जो टा, चार टास्क है वही सारे के सारे काम करवा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि जब मॉडल बनता है आपके डॉक्यूमेंट का, तब मॉडल किस तरीके से बनता है। तो मॉडल कुछ इस तरीके से बनता है, आप यहाँ देख सकते हो। सबसे पहले आपका रूट एलिमेंट बनता है, जो रूट एलिमेंट होता है HTML। फिर उसके दो चाइल्ड्स बनते हैं, यानी उसके दो चिल्ड्रन बनते हैं, हेड और बॉडी। फिर हेड का हेड के अपने चिल्ड्रन होते हैं, जैसे आपका टाइटल टैग, ये क्या है, हेड का चिल्ड्रन है, और उसके अंदर कुछ आपकी टेक्स्ट होती है, जो कि जैसे होम हो गया, ये क्या आपका टेक्स्ट है उसके अंदर। फिर मैं बात करता हूँ बॉडी की, तो बॉडी के बहुत सारे चिल्ड्रन बनते हैं। जैसे मैं अगर बात करूँ नेव टैग की, तो नेव टैग क्या बॉडी का चिल्ड्रन हो गया। नेव टैग का अपना चिल्ड्रन हो सकता है एंकर टैग, एंकर टैग के अंदर टेक्स्ट हो सकता है, एंकर टैग के कुछ एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, जैसे एंकर टैग में क्लास लगी हो सकती है, आईडी लगी हो सकती है, एंकर टैग के अंदर HREF लगा होता है और उसका अपना टेक्स्ट भी हो सकता है। तो ये एंकर टैग के चिल्ड्रंस हो गए। अगर मैं बात करूं बॉडी के एक और चिल्ड्रन की, H1 की, तो H1 का अपना जो चिल्ड्रन है वो कौन है, टेक्स्ट, और उसके अपने चिल्ड्रन भी हो सकते हैं, कुछ एट्रीब्यूट्स भी हो सकते हैं और उसके अंदर खुद के कुछ और टैग्स भी हो सकते हैं। तो गाइज ये सब मैंने अभी जो बताया, आपको लग रहा होगा कि इस ट्री को समझने से क्या होगा। तो इस ट्री को समझ रहे हैं हम इसीलिए ताकि हम समझ सकें कि ये जो आप देख रहे हो चाइल्ड रिलेशन का, जो चाइल्ड का रिलेशन देख रहे हो आप, पेरेंट चाइल्ड का रिलेशन, इसमें आप बहुत सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हो। कैसे कि हेड का चाइल्ड है टाइटल, तो हेड के चाइल्ड को आप एक्सेस कर सकते हो। टाइटल का चाइल्ड कौन है, उसका टेक्स्ट, उसके टेक्स्ट को एक्सेस कर सकते हो आप। आप टेक्स्ट को सेट करवा सकते हो। तो हम लोग जो चार टास्क करवाएंगे वो कौन कौन से होंगे, हम लोग गेट करवा सकते हैं, सेट करवा सकते हैं। गेट करना मतलब आप यहाँ देख सकते हो हेड टैग जो है यहाँ फिर मैं बात करूँ बॉडी की, तो बॉडी के अंदर मुझे जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको गेट करना है तो मैं गेट कर सकता हूँ, उनको सेट करना है तो मैं सेट कर सकता हूँ। मतलब सेट का मतलब होता है कुछ वैल्यू सेट करना और गेट का मतलब होता है वो जो पुरानी वैल्यू है वो गेट करना। तो अगर मैं बात करूँ एच वन टैग की, तो एच वन टैग के अंदर हमारे पास गेट करने के लिए क्या है, इसका टेक्स्ट है, तो इसका टेक्स्ट गेट कर सकता हूँ, या इसके एट्रीब्यूट आईडी की वैल्यू गेट कर सकता हूँ मैं। अगर मुझे इसका टेक्स्ट कुछ सेट करवाना है तो document dot get element by ID dot inner text, मैंने पिछले वीडियोस में बताया आपको, ये क्या करता है, कुछ सेट करने के लिए हेल्प करता है, तो सेट कर सकते हो, गेट कर सकते हो। प्लस आप और क्या कर सकते हो, कोई नया एलिमेंट डाल सकते हो, कोई एलिमेंट डिलीट कर सकते हो। मतलब एच टी एम एल का कोई एलिमेंट है उसको आप ऐड करवा सकते हो। एच वन टैग है, उस टैग के अंदर मुझे कोई और टैग करवाना है तो ये भी आप dom से करवा सकते हो। और जो टैग एग्जिस्टिंग है उसको डिलीट करना है, ये भी आप dom की मदद से कर सकते हो। तो गाइस dom की मदद से अगर आप इस ट्री को अच्छे से समझो तो आप बहुत सारे टास्क परफॉर्म करवा सकते हो, और ये सारे टास्क आपको एक वेबसाइट बनाने में हेल्प कर सकते हैं, एक वेब पेज बनाने में हेल्प कर सकते हैं, और साथ ही साथ JavaScript से कोई गेम बनाने में भी आपको ये हेल्प कर सकते हैं। तो ये सारे टास्क हैं जो हम लोग परफॉर्म करते हैं। टास्क तो चार ही हैं, बट इससे हम लोग बहुत सारी चीजें इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सिर्फ क्या ध्यान रखना आपको, पेरेंट चाइल्ड का रिलेशन ध्यान रखना है। हर पेरेंट अपने चाइल्ड को एक्सेस कर सकता है, तो एच वन टैग अपने टेक्स्ट को एक्सेस कर सकता है, अपने एट्रीब्यूट को एक्सेस कर सकता है, बॉडी टैग अपने सारे एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकता है, एंकर टैग अपने एच एच आर एफ को एक्सेस कर सकता है, सेट कर सकता है, गेट कर सकता है, सारे के सारे मैनिपुलेशंस कर सकता है। सो आई होप गाइज आपको dom का Introdocution क्लियर हो गया होगा और किस तरीके से ये एच टी एम एल के साथ मिलकर वर्क करता है, किस तरह एच टी एम एल में चाइल्ड पेरेंट का रिलेशन बनता है, ये आपको ये आपको क्लियर हो गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.